नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Jio STB के बारे में। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट दोस्तों Jio STB इसलिए बनता है, जो लोग जियो गीगा फाइबर का कनेक्शन अपने घर में लगवाते हैं स्पेशली पोस्टपेड के लिए, तब आपको नॉर्मल छह सौ रुपये में चौदह ओटीटी एप्लीकेशन के सब्सक्रिप्शन भी फ्री मिल जाते हैं और आपको 500 प्लस चैनल कहा जाता है, लेकिन दोस्तों करंटली अभी नहीं चल रहे हैं, लेकिन आप ओटीटी पे सारे जो भी नॉर्मल चैनल हैं वो देख सकते हैं free of cost full HD में। और दोस्तों एक क्वेश्चन सबसे ज्यादा उठता है कि हम अपने एक जियो गीगा फाइबर कनेक्शन पे कितने सेटअप बॉक्स कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों लोगों के घर में प्रॉब्लम यही होती है कि एक टीवी नहीं होता, दो कमरे हैं तो दो टीवी लगे होंगे या लॉबी में लगा होगा। तो दोस्तों कितने हम Jio STB setup box connect कर सकते हैं एक जियो गीगा फाइबर के कनेक्शन से। सबसे पहले बात करें दोस्तों, एक तो आपको फ्री मिलता है जिसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ता। जो अ, मतलब बात करी जाए सब्सक्रिप्शन वैल्यू होती है, आप छह महीने का रिचार्ज करवा रहे हैं, एक महीना आप किसी से रेफर करवाते हैं तब आपको फ्री मिल जाता है। टोटल मिला के सात महीने आपको पूरी तरीके से बयालीस सौ रुपए में, लमसम बयालीस सौ चालीस रुपए में आपको, अ, सात महीने के लिए, अ, सर्विस मिल जाती है, जिसमें आप पैसा देते हैं, क्योंकि ये फ्री कनेक्शन तो नहीं कहूंगा, लेकिन आपको जियो राउटर और जियो सेटअप बॉक्स फ्री मिल जाता है। लेकिन या मैं अपने घर में दूसरा सेटअप बॉक्स लगवाना चाहूँ तो मुझे दूसरा कनेक्शन लेना पड़ेगा, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपको चौदह ओटीटी एप्लीकेशन जो एक्सेस मिलते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है, ये जियो सेटअप बॉक्स में है प्रॉब्लम कि तब आप ओटीटी एप्लीकेशन यूज करेंगे तो सिर्फ जियो गीगा फाइबर का नेट ही कनेक्ट होना चाहिए। और दोस्तों दूसरी चीज ये अच्छी है कि आपको जरूरी नहीं है इथरनेट से कनेक्ट करना है, आप मेन राउटर बीच, अ, मतलब लॉबी में लगाते हैं, ऐसे सेंटर में लगाते हैं जहां पे आप कोई दूसरा सेटअप बॉक्स कनेक्ट करते हैं तो वहां पे वाईफाई मतलब फाइव पांच गीगा हर्ट्ज में बात करी जाए तो फाइव गीगा हर्ट्ज में आपको नॉर्मल फ्रिक्वेंसी मिलती है, तो आप फुल एचडी भी देखते हैं या कितने भी इस, मतलब हाई क्वालिटी में पिक्चर देख रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ये हो गई अभी तक कनेक्टिविटी की बात। अब सेटअप बॉक्स कितने कनेक्ट कर सकते हैं, तो दोस्तों आप तीन चार भी कनेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक आपको मिलता ही है, दो आप खरीदते हैं तो आपको इंडिविजुअल चार्ज देने पड़ते हैं, जैसे कि पंद्रह सौ रुपए पर सेटअप बॉक्स आपको देना पड़ता है, तब आप एक्स्ट्रा में लगाते हैं। अब मैं सब्सक्रिप्शन अलग अलग लेना पड़ेंगे या मुझे आ, हर किसी सेटअप बॉक्स के लिए इंडिविजुअल दो सौ रुपये देना पड़ेंगे, तो दोस्तों ऐसा भी नहीं है। आप नॉर्मल एक ही बार छह सौ रुपये पेमेंट करते रहेंगे महीने के महीने, क्योंकि जो आपने एक्सेस एक सेटअप बॉक्स पे ले रखा है वही एक्सेस आप दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे ले लेंगे। सबसे जो एक बड़ी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम ये है कि शायद क्योंकि जैसे कि हॉटस्टार पे आप लाइव टीवी देख रहे हो, मतलब तब आप मैच देख रहे हैं या कोई सा भी ऐसा प्रोग्राम देख रहे हैं, तो अनदर सेटअप बॉक्स हॉटस्टार पे सेम टाइम नहीं देख पाएगा। तो आप चाहें तो वहां पे इंडिविजुअल रिचार्ज करवा सकते हैं। लेकिन बहुत सारी, जैसे कि मैं बात करूं नेटफ्लिक्स की, अमेजॉन प्राइम की, या मैं बात करूं सोनी लिव की, या बूट की बात करूं, या बहुत सारी एप्लीकेशन ओटीटी एप्लीकेशन है कि आप सेम टाइम अनदर डिवाइस पे भी देख सकते हैं, तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। बहुत ज्यादा लोग लाइव टीवी चैनल देखते हैं तो वहां पे इस तरीके की प्रॉब्लम नहीं आती। आप किसी अनदर डिवाइस पे भी देख रहे हो, सेम दूसरे डिवाइस पे चैनल देख रहे हैं, तो आप नॉर्मल लाइव टीवी में आराम से देख पाते हैं। तो ये कुछ डाउट थे जो कि बताना जरूरी था आपके लिए। और दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपको इंडिविजुअल चार्ज देना है, वो चीज़ खत्म हो गई। जैसे कि आप अपने घर में एक डीटीएच कनेक्शन लगवाते हैं उससे कंपेयर करा जाए तो थोड़ा सा, तो वहां पे आप नॉर्मली दोस्तों हर एक टीवी के लिए आपको इंडिविजुअल रिचार्ज करवाना पड़ेगा। नहीं तो ये होगा कि आपको सेम स्ट्रीम सारी टीवी में, कि कोई मैच देखना चाह रहा है, किसी का मन मूवी देखने का, किसी का मन यूट्यूब चलाने का, तो वो चीज़ एक तरीके से खत्म हो जाती है। लेकिन दोस्तों तब आप जियो सेटअप बॉक्स लेते हैं तो आप एक जियो सेटअप बॉक्स में, मतलब एक जियो गीगा फाइबर में चार सेटअप बॉक्स या तीन दो आराम से यूज कर पाते हैं और सेम ही सब्सक्रिप्शन, और आपको जो पैसे देने वो फिक्स देने, तो आपकी वो प्रॉब्लम खत्म हो गई। या मेरे पास स्मार्ट टीवी है लेकिन सारी ओटीटी एप्लीकेशन का खर्चा बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आपका एक मतलब जियो गीगा फाइबर लगवाते हैं तो वो सेम सब में इंडिविजुअल आप डिवाइड भी करते हो तो आपको मुझे लगता नहीं है कि दोस्तों आप नॉर्मल तीन या चार सेटअप बॉक्स चला रहे हैं, तो कम से कम आप डीटीएच का भी रिचार्ज करवाएंगे ना, तो मैं चैनल के साथ, सारे चैनल के साथ चार सौ साढ़े चार सौ रुपए का है, और कितना भी आप डिस्काउंट डिस्काउंट ले रहे हैं साढ़े तीन सौ रुपये आपको पे करने हैं। लेकिन उस कंडीशन में एक तो आपको नॉर्मली चालीस एमबीपीएस का कनेक्शन मिल जाता है, तीस एमबीपीएस का कनेक्शन मिल जाता है, और दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या है, सारे चैनल और OTT application free of cost मिल जाती है देखने के लिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। धन्यवाद दोस्तों।